पनोर्म कुरूप जो सोचता है वो करता है गोपाल मंडल जो जदियू के विदायक है नितीश कुमार के काफी करीबी है उन्होंने एक बाप फिर से नितीश कुमार की टेंसन बढ़ा दी है बीमा भारती और गोपाल मंडल के बीच जो तलकिया उत्पन हुई है इस वक्त राजनीती गराने में वो अभी ठंडा भी नहीं हुआ था कि गोपाल मंडल ने नितीश कुमार के लिए चिंता का विशे पैदा कर दिया है दरसल गोपाल मंडल ने कई बार बयान दिया है कि अगर हमें कोई पैसा देगा हमें कोई 4 करोड रूपया दे दे एक करोड रूपया लाके यहाँ पर रख दे तो हम उसे नकारेंगे नहीं देखिए राज़त के तरफ से जदियू के विदायकों को 10 करोड का प्रोलोबन दिया जा रहा था उस प्रोलोबन में कहा ये जा रहा है कि कई विदायक जो हैं वो संपर्क में आ गए थे हलाके नितिश कुमार ने अपने पार्टी को बचा लिया इदर गोपाल मंडल ने टेंसन बढ़ा दिया है दर असल आपको बता दे कि लोगसवा चुनाओ की तयारी के साथ एलान कर दिया है कि वो लोगसवा का चुनाओ लड़ेंगे सीट बटवारे से पहले जदियू में दाविदारी का खेल सुरू हो गया है जदियू बिदाय गुपाल मंडल ने एक बाप फिर भागलपूर लोगसवा सीट से ताल ठोक दी है उन्होंने कहा कि ब्यार बिदान सबा का बजट सत्र खत्म होने के बाद वह लोगसवा छेतर का दोरा करेंगे उन्होंने कहा है किस बार टिकट पक्का है अगामी चुनाव में जदियू से भागलपूर के वहीं उमिद्वार होंगे आपको बता दे कि ये सीट जदियू के अजय मंडल सांसद है उनके पास है अगामी चुनाव में ये सीट बीजेपी अजदियू किस पार्टी में जाएगी ये अभी तक चर्चा नहीं हो पाया है ये खाते में किस के जाएगी ये भी अभी चर्चा का विशे बना हुआ है इधर बीजेपी ने अभी अपने कंडिडेट उताने की शुरुवात की ही थी कि तभी गोपाल मंडल ने टेंसन बढ़ा दिया है बीजेपी ने गोपाल मंडल लंबे समय से लोगसभा चुनाव के लिए दावेदारी कर रहे हैं जदियू जब महागडवंधन में थी तभी लगतार इस सीट पर चुनाव लड़ने की बात कर रहे थे उन्हेंने गुरुवार को मीडिया से बातचित करते हुए कहा कि भागलपूर से ही लोगसभा चुनाव लड़ेंगे पिछले चुनाव में एसीट जदियू के पास था इस बार भी उनकी पार्टी कोई मिलेगा उन्हें दावा किया है कि लोगसभा चुनाव में उनकी जीत सुनिस्चित है पहले वे 2 लाख वोट से जीते थे अब इस बार कुछ से जादा 3-4 लाख वोट से जीतने का दावेदारी कर रहे है गोपाल मंडल ने कहा कि जदियू आर्जडी से नाता तोड़ने पर लोगसभा चुनाव में कोई नुकसान नहीं होगा जदियू जब महागडबंदन में थी तब गोपाल गंडल ने लोगसभा के दावेदारी की थी उससे में कॉंग्रेस निताओं से उनकी तक्रार हुई गोपाल मंडल ने कहा कि भागलपूर में कॉंग्रेस भगवत जहा के जमाने से ही खतम हो गया अब इस छेतर में पार्टी का वजूद नहीं यहाँ से कॉंग्रेस अगर विदाय का जीत सर्मा को टिकर देती है तो भी उचुनाओ नहीं जीत पाएंगे उनकी छेतर में पकड नहीं है मंडल ने आरोप लगाया कि पैसे के बल पर चुनाओ जीतते हैं देखे भागलपूर का अगर बातित करें तो 1989 में हुए भागलपूर दंगे के बाद यहाँ कॉंग्रेस की जमीन खिसक गई इसके बाद यहाँ बीजेपी आरजेडी सीपीएम और जदियू के उमिद्वार जीतते रहें शैनवाज उसें से लेकर सुसील मोधी तक बड़े नेता यहाँ से सांसद रह चुके हैं दोजानौज में सांसद लोगसवा चुनाओ में बीजेपी ने इस सीट पर जीत की थी दोजाचोदा में सीट आरजेडी कपजे में चली गई उननीस में एंडिये गडबंदन में सीट जदियू के खाते में आ गई और अजय मंडल चुनाओ जीत गेतोर नितीश कुमार के बेहत करीबी विदायक कुपाल मंडल ने टेंसन बढ़ा दिया है फिलाल अभी के लिखता है चर्चाए जारी है तन्यवाद पनोर्म कुर्प जो सोचता है वो करता है अगर वीडियो पसंद आई और रुवा बिहार के राजनी और बिहारियत से स्वरुकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ले ओजे गो घंटी बा उकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक ख़बर रुवा मुफ्त में मिल जाई अगर रुवा पत्रकाजिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहता नहीं तो जोईन बटन दबा देला से पेटियम नंबर नोटकली 9386816700 धन्यवाद